Good morning friends, welcome to study with Neelam. आज हम एक फरवरी से सात फरवरी तक के सभी best top current affairs question with point to point weekly current affairs का पहला पार्ट फरवरी मंथ 2021 का कंप्लीट करेंगे। जनवरी के सभी पाँच वीडियो पाँच वीक के अवेलेबल हैं चैनल पर। आप प्लेलिस्ट में जाकर जनवरी मंथली करंट अफेयर्स में उसे देख सकते हैं। ओके, चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इससे पहले अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने किसी भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप में। फटाफट से जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ आपको स्टैटिक्स जीके के साथ साथ हमारी सभी वीडियो की notification भी सबसे पहले प्राप्त होगी और किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पर सभी जानकारियाँ मिल जाएंगी। ओके, चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में संपूर्ण रूप से ई कैबिनेट लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? ई कैबिनेट का मतलब है पूरी तरीके से जो वहाँ के विधायक होंगे वो अब किस पर काम करेंगे, लैपटॉप पर या फिर टैबलेट पर ही उनको सारी फैसिलिटी प्राप्त होगी, किसी तरीके के कागज का वर्क यहाँ पर नहीं होगा। तो ये पूरी तरीके से बन गई है ई कैबिनेट हिमाचल प्रदेश की। कौन है हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री? तो जयराम ठाकुर हैं और इन्होंने ही इसे इनॉग्रेट किया है। ओके, याद रखिएगा शिमला में। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में लगातार चौथे वर्ष से सबसे मूल्यवान भारतीय सेलिब्रिटीज निम्न में से कौन बने? तो राइट आंसर होगा विराट कोहली। ब्रांड वैल्यू के अकॉर्डिंग 23.77 डॉलर करोड़ डॉलर के ब्रांड वैल्यू के साथ कौन है टॉप पर? विराट कोहली। दूसरे स्थान पर हैं अक्षय कुमार और तीसरे स्थान पर हैं रणवीर सिंह। तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा भिखारी मुक्त अभियान प्रारंभ किया गया? तो राइट आंसर होगा राजस्थान सरकार के द्वारा। देखिए यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, मध्य प्रदेश में जो इंदौर पुलिस है इनके द्वारा भी एक इसी तरीके का अभियान प्रारंभ किया गया है। ओके, तो वो इंदौर पुलिस के द्वारा किया गया है, ना कि मध्य प्रदेश सरकार ने ऑफिशियली कोई ऐसा कार्यक्रम लॉन्च किया है। ये लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? राजस्थान सरकार के द्वारा। और इसका उद्देश्य जो भिखारी प्रवृत्ति से जुड़े लोग हैं उन्हें क्या करना, उनका पुनर्वास करना और उन्हें स्वरोजगार प्रदान करना। ओके, इसमें क्या होगा, जो युवा हैं जो काम करने में सक्षम है उन्हें क्या दिया जाएगा, स्वरोजगार, और जो बच्चे हैं उन्हें क्या किया जाएगा, पुनर्वास के साथ उन्हें एजुकेशन की फील्ड में डाला जाएगा। ओके, पढ़ाई की तरफ उन्हें आकर्षित किया जाएगा, ना कि भिक्षावृत्ति की प्रवृत्ति में। ओके, कौन है राजस्थान के मुख्यमंत्री? अशोक गहलोत हैं। तो ये आप याद रखेंगे।
हाल ही में निम्न में से किस डिजिटल भुगतान कंपनी ने भारत में घरेलू भुगतान सेवा बंद करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा पेपाल। पेपाल ये भी गूगल पे, एयरटेल पेमेंट की तरह ही एक ऐप था, लेकिन ये भारत में ज़्यादा चल नहीं पाया और इन्होंने यहाँ पर क्या कर दिए, अपनी सर्विस बंद करने की घोषणा कर दी है। कहाँ की है ये कंपनी? तो ये यूएसए कैलिफोर्निया की कंपनी और कैलिफोर्निया में ही पेपाल का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने अपने ग्राहकों को नॉन ईएमवी एटीएम से पैसे निकालने से रोक दिया है? अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए ईएमवी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका मतलब होता है यूरो पे, ये होता है एम का मतलब मास्टर कार्ड और वी का मतलब होता है वीज़ा। यहाँ पर देखिए ये समझिए, जब आप एटीएम में जाते हैं और अपना कार्ड स्वेप करते हैं तो कुछ समय के लिए जो मशीन होती है वो आपके कार्ड को क्या कर लेती है, होल्ड करके रखती है। तो वो क्या होते हैं, एटीएम ज़्यादा सुरक्षित होते हैं। और पंजाब नेशनल बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए यही एडवाइजरी जारी की है कि वो इसी तरीके के एटीएम में जाएं जहां पर एटीएम कार्ड को मशीन थोड़ी देर के लिए होल्ड करके रखे, ये सुरक्षित होते हैं। और इसमें क्या होता है, एटीएम कार्ड का क्लोन तैयार नहीं किया जा सकता, मतलब डुप्लीकेट डुप्लीकेट एटीएम नहीं बनाया जा सकता है। ओके, तो याद रखिएगा पंजाब नेशनल बैंक। अब यहाँ से जरूरी नहीं है कि ये बैंक का नाम पूछा जाए, आपसे पूछा जा सकता है ईएमबी एटीएम क्या होते हैं। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में महिला जननांग विकृति के लिए शून्य सहिष्णुता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा 6 फरवरी। वर्ष 2021 में international day of zero tolerance for female genital mutilation mutilation कब मनाया गया? 6 फरवरी को मनाया गया। उसकी थीम क्या थी? तो थीम थी no time for global inaction unit fund act to end female genital mutilation. Okay, तो ये आप याद रखेंगे। कब मनाया गया? 6 फरवरी को। 1 फरवरी को क्या मनाया था? इंडियन कोस्ट गार्ड जो है उसका कौन सा दिवस मनाया गया? 45वां स्थापना दिवस मनाया गया। 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया गया। उसकी थीम क्या है 2020-21 में? तो ये है wetland and waters, wetland and waters. 4 फरवरी को क्या मनाया गया? वर्ल्ड कैंसर डे मनाया गया। इसकी थीम क्या है? I am and I will. 6 फरवरी को मनाया गया international day of zero tolerance for female genital mutilation. उसकी थीम है no time for a global inaction unit fund act to end female genital mutilation. Okay, देखिए एक अच्छे से नोट्स बना रहे होंगे आप अगर रेगुलर वीडियो फॉलो करते हुए, तो आप इसको सेक्शन वाइज बांट लीजिए। जैसे फरवरी के सारे मंथ हैं तो हम आपको एक साथ तो बताएंगे ही, लेकिन जो डेली आते हैं तो आप उनको राइट डाउन करते जाया कीजिए और उसकी थीम भी वहीं लिखते जाया कीजिए। इससे क्या होगा, आपके जो नोट्स हैं वो प्रॉपर बनेंगे तो आपको बार बार रिवाइज करने में दिक्कत नहीं आएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 2021 में निम्न में से किस देश के द्वारा विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी की जाएगी? तो राइट आंसर होगा हमारा प्यारा देश भारत।
ओके, भारत के द्वारा की गई है दस फर, दस फरवरी से बारह फरवरी के मध्य इस बैठक की मेजबानी और प्रधानमंत्री मोदी ने इसे सम्मेलन में क्या किया था, संबोधित किया था। 2020 में ये कहाँ आयोजित हुआ था, तो याद रखना यूएसए में हुआ था इसका आयोजन। जो पेरिस जलवायु समझौता है उसकी जो शर्तें हैं वो कहाँ तक लागू की गई हैं और कौन सा देश उन्हें लागू करने में कितना ज़्यादा सफल हुआ है, तो इस पर इसमें डिस्कशन होगा, तो ये भी आप याद रखेंगे। और एक और पॉइंट याद रखना पेरिस जलवायु समझौते से कि इसमें अमेरिका फिर से शामिल हो रहा है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने इससे अमेरिका को अलग कर दिया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में कौन सा देश दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप निर्माण करेगा? तो राइट आंसर होगा डेनमार्क। डेनमार्क उत्तरी सागर जो है यहाँ पर क्या करेगा, उत्तरी अटलांटिक जो सागर है इसमें जो एक कृत्रिम द्वीप बनाएगा और उस द्वीप पर क्या करेगा, सोलर प्लांट की सहायता से यहाँ पर ऊर्जा को बनाएगा। ठीक है, विंड पावर की सहायता, सोलर प्लांट जो भी कुछ है दोनों की सहायता से क्या बनाएगा, यहाँ पर बिजली का उत्पादन करेगा। कौन करेगा? डेनमार्क करेगा। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए डेनमार्क की कैपिटल क्या है। प्लीज़ फ्रेंड कमेंट्स ज़रूर किया कीजिए, जिससे हमें पता चलता है कि आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है या नहीं आ रही है। और अगर आपको सीरीज़ पसंद नहीं आ रही है तो उसके लिए भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको सीरीज़ पसंद नहीं आ रही है। ओके, देखिए दी हमारे देश में स्वतंत्रता है, बोलने की आज़ादी है, तो आप इसका फ़ायदा उठाइए। आप लोगों को जो कमेंट सेक्शन दिया रहता है वो आपके व्यूज़ जानने के लिए देता है। बस ये याद रखिएगा कि ज़्यादा नेगेटिव कमेंट करने से ये पता चलेगा कि आप लोग सीरीज़ को कैसे सपोर्ट कर रहे हो। तो नेगेटिव कमेंट करने से हमेशा बचें और जो सच्चाई है उसे बताएं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में देश का पहला सरकारी one stop shop travel portal किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो Indian railway catering and tourism, ये याद रखिएगा फुल फॉर्म आईआरसीटीसी की, Indian railway catering and tourism corporation के द्वारा अपना पहला one stop shop travel portal launch किया गया। अब आपको लगेगा ये तो Railway का है, भाई Railway में ये खान पान का तो ध्यान रखता है, और आईआरसीटीसी ने क्या किया है, पर्यटन की दृष्टि से अब खुद की जो बस की बुकिंग होती है उस सर्विस के लिए इस वन स्टॉप ट्रैवल पोर्टल को लॉन्च किया है। कौन है रेल मंत्री? तो ये है पीयूष गोयल। ओके, याद रखिएगा, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किसके साथ सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने भारतीय सड़कों के वैज्ञानिक उन्नयन के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो राइट आंसर होगा आईआईटी बीएचयू के साथ मिलकर भारतीय पर सड़क परिवहन मंत्रालय ने देश में आगे जो वर्षों में सड़कें बनने वाली है उनकी क्या करना है, उनको इस तरीके से निर्माण करना है जिसमें टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जा सके, सड़कें लंबी हों और भूकंप वाले क्षेत्र या फिर क्षेत्र उस क्षेत्र का पूरा सर्वे करके जो सड़कों का निर्माण किया जाएगा जिससे ये टिकाऊ भी हों और क्या हो, मजबूत भी बने। ओके, बरसात आने पर इनकी हालत खस्ता हाल ना हो, किसके लिए? हाईवे के लिए। तो ये किस किस के मध्य समझौता हुआ? आईआईटी बीएचयू के मध्य और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। कौन है सड़क परिवहन मंत्री हमारे? तो नितिन गडकरी हैं, और एमएसएमई मंत्री भी कौन है? नितिन गडकरी जी ही हैं, तो उन्हें भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में देश का पहला Indian Institute of Horticulture Research किस शहर में राष्ट्रीय बागवानी मेले का आयोजन किया जाएगा? तो Indian Institute of Horticulture Research के द्वारा कहाँ पर? बेंगलुरु में। कहाँ पर? बेंगलुरु में इस राष्ट्रीय बागवानी मेले का आयोजन किया जाएगा। ओके, याद रखिएगा। अल्लापुझा जिला ये केरल का है और यहाँ पर देश का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय स्थापित किया गया है। कोच्चि से मंगलूर के मध्य क्या किया गया है? गैस पाइपलाइन बिछाई गई है, जिसका इनॉग्रेशन किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो ये भी आप याद रखें। किसने निर्माण किया था इसका? गेल इंडिया के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा radio telescope square kilometre array कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका। अब आप अगर ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका को देखें तो दक्षिण अफ्रीका अफ्रीका महाद्वीप में है और ऑस्ट्रेलिया एक अलग महाद्वीप है। तो ये कैसे स्थापित होगा? तो एक जो इसका फर्स्ट पार्ट होगा वो जाएगा इसका दक्षिण अफ्रीका में और सेकंड पार्ट जो होगा वो ऑस्ट्रेलिया में स्थापित किया जाएगा। ओके, और इसका उद्देश्य क्या होगा? इसका उद्देश्य होगा और ज़्यादा एक्सप्लोर करना, ठीक है, अंतरिक्ष को और ज़्यादा एक्सप्लोर करने के लिए इसकी स्थापना की जा रही है। हाँ, ये दो मेन देश होंगे जहाँ पर रेडियो टेलीस्कोप स्थापित किया जाएगा, लेकिन भारत, चीन, यूएसए, फ्रांस, ब्रिटेन, ठीक है, इन देशों ने क्या किए, इस जो टेलीस्कोप है इसमें फंडिंग की है। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। इनडायरेक्टली इन्वॉल्व कि इसमें अगर फ्यूचर से कोई भी लाभ लेना होगा तो ये सभी देश इसमें भागीदार होंगे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में F M U F G bank Japan और निम्न में से किस देश के मध्य एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं? ठीक है, निम्न में से किसके मध्य? तो राइट आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक। जो M U F G bank है ये जापान का बैंक है और ये भारत में जो आईसीआईसीआई बैंक है इसके साथ समझौता किया है। और समझौता करने का उद्देश्य ये है कि जो जापानी कंपनियां हैं भारत में उनको क्या करना, पूंजीगत सहायता प्रदान करना। कैपिटल जो भी कोई उनकी डिमांड होगी उसको क्या करेगा, जापानी बैंक हेल्प करेगा। कहाँ पर? इंडिया में जो जापानीज कॉरपोरेशन है उन्हें। ओके, याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किसके साथ साझेदारी का विस्तार किया और एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा रॉल्स रॉयल। रॉल्स रॉयल के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड मिलकर क्या करेगा, M K eight seven one engine का निर्माण करेगा और उसी के लिए जो एयरक्राफ्ट का इंजन होता है उसी के लिए एच ए एल और रॉल्स रॉयल के मध्य समझौता हुआ है। तो ये भी आप याद रखेंगे। इससे पहले एच हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और मिधानी के मध्य भी कच्ची धातु के लिए जिसका उपयोग लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट में किया जाता है उसके निर्माण में जो धातु उपयोग होती है उसके लिए समझौता हुआ था। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने विज्ञान शहर की स्थापना के लिए किस राज्य के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा उत्तराखंड। उत्तराखंड के नैनीताल में केंद्र सरकार, ठीक है, पूरे देश में 22 इस तरीके के सेंटर बनाए जाएंगे और पहला जो सेंटर है ये कहाँ बनाया जा रहा है? उत्तराखंड के देहरादून में। ओके, देहरादून में बनाई जाएगी क्या? साइंस सिटी। कौन है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री? तो त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में भारतीय राज्यसभा में मोबाइल फोन का उपयोग करते हुए सत्र को रिकॉर्ड करने के खिलाफ चेतावनी निम्न में से किसके द्वारा जारी की गई? भाई राज्यसभा के उपसभापति कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। तो ये उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा ये चेतावनी जारी की गई, क्योंकि कुछ सांसदों द्वारा क्या किया जा रहा था कि संसद में कुछ ऐसी कार्यवाही होती है जिसे रिकॉर्ड नहीं किया जाता, लेकिन यहाँ पर सांसद क्या कर रहे थे, संसद की मर्यादा को भंग करते हुए रिकॉर्डिंग कर रहे थे, तो इस पर चेतावनी जारी कर दी गई है। ओके, याद रखिएगा। राज्यसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं जो राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो मनोनीत कितने होते हैं यहाँ पर आपके होते हैं बारह। और यूनियन टेरिटरी से कितने सदस्य आते हैं? बीस। ये याद रखिएगा, ये एनटीपीसी में क्वेश्चन आया है कि यूनियन टेरिटरी से कितने सदस्य जाते हैं लोकसभा में, है ना, राज्यसभा में नहीं लोकसभा में, ये याद रखिए बीस जाते हैं। ओके, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं, लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जी हैं, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू हैं और लोकसभा के महासचिव आप मुझे बताएंगे ये स्नेहलता श्रीवास्तव के बाद बने हैं। ओके, नेक्स्ट बताइए, हाल ही में आरबीआई ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान लगाया है? तो आरबीआई के द्वारा ये अनुमान व्यक्त किया गया है 10.5% का। ओके, क्या व्यक्त किया है? 10.5% वित्तीय वर्ष में क्या रहेगी भारत की जीडीपी रहेगी। याद रखिएगा आरबीआई ने लगाया है। आरबीआई के कौन है गवर्नर? शक्तिकांत दास से किस क्रम के हैं? 25वें क्रम के हैं। ओके, चार परसेंट क्या रहेगी? रेपो रेट रहेगी। साढ़े तीन परसेंट क्या रहेगी? रिजर्व रेपो रेट रहेगी। तो ये भी आप याद रखेंगे। कोई भी बैंक रेट्स वगैरह में कोई चेंजेस नहीं किया है, जो पुरानी दर थी वही सब है। नेक्स्ट, वर्ष 2021 के Zayed award for human fraternity पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के सभा सभापति कौन? एंटोनियो गुतारेस जो पुर्तगाल से हैं, और लतीफ़ा इवरे जियतान, ये मोरक्को और फ्रांस की क्या है, एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। तो इन दोनों को ही दिया गया है Zayed award for human fraternity पुरस्कार 2020। तो याद रखिएगा। और रवि गायकवाड़, इन्हें मिला है मानव विश्व मानव अधिकारों के लिए कार्य करने के लिए नेल्सन मंडेला पुरस्कार। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, जुलाई 2021 में होने वाले तीसरे कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में फोकस थीम देश कौन सा है? तो राइट आंसर होगा बांग्लादेश। ओके, कब होगा? जुलाई 2021 में पैंतालीसवां कोलकाता बुक फेयर का आयोजन किया जाएगा और इसमें फोकस देश होगा बांग्लादेश। अभी आपको याद होगा जो 51वें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन गोवा में हुआ था, तो उसमें भी फोकस देश कौन सा था? बांग्लादेश ही था। ओके, तो दोनों को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है बांग्लादेश से क्वेश्चन।
हाल ही में आपात स्थिति के दौरान मदद के लिए गृह मंत्रालय द्वारा विकसित एप्लीकेशन का क्या नाम है? तो राइट आंसर होगा लोकेट नियरेस्ट पुलिस स्टेशन। तो गृह मंत्रालय के द्वारा लोगों को सुरक्षित और आपात स्थिति में पुलिस की मदद प्राप्त करने के लिए आसानी से ये ऐप लॉन्च किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह हैं, ठीक है, याद रखना। और इसमें क्या है, जो महिला हैं, विदेशी पर्यटक हैं, उन्हें तुरंत इससे क्या होगा, अपने जो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है उसकी लोकेशन पता चल जाएगी। तो ये आप याद रखेंगे। साथ ही एप्लीकेशन श्रम साथी एप्लीकेशन, ये कौन है हमारे केंद्रीय जनजाति मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा जनजातीय श्रमिकों के लिए लॉन्च की गई थी। सक्षम अभियान ये केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ किया गया था। और दिशा ये आंध्र प्रदेश में बनाया गया देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन। ओके, तो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से कहाँ लेडी कोबरा कमांडर की यूनिट सीआरपीएफ में आधिकारिक रूप से शामिल हुई? तो राइट आंसर होगा गुरुग्राम। ठीक है, हरियाणा के गुरुग्राम में lady cobra commander unit CRPF की ये आधिकारिक यूनिट है जो शामिल हो गई और इसका मुख्य काम होगा नक्सलाइड एरिया में काम करना। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल कौन हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस हाईकोर्ट की 6 फरवरी 2021 को डायमंड जुबली मनाई गई? डायमंड जुबली का मतलब 60 वर्ष पूरे हो गए हैं, ठीक है, तो डायमंड जुबली 60 वर्ष पूरे होने पर मनाई गई किसकी? गुजरात हाईकोर्ट की। ओके, किसने किया इसे इनॉग्रेट? तो प्रधानमंत्री मोदी ने। आपको याद रखना है गुजरात हाईकोर्ट देश का पहला हाईकोर्ट है जिसने यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग प्रारंभ की है, ठीक है, सारी कार्यवाही की। और you Gujarat high court के चीफ जस्टिस कौन है? विक्रमनाथ है। कौन है? विक्रमनाथ। चीफ जस्टिस कौन है? तो सॉरी सीएम कौन है गुजरात के? तो विजय रूपाणी हैं। ओके, और इन्होंने अभी क्या किया था, जो ड्रैगन फ्रूट था उसका नाम क्या दिया है? कमलम दिया है, ठीक है। क्या बोलो अब ड्रैगन फ्रूट को क्या बोलेंगे गुजरात में? कमलम बोला जाएगा। तो ये इतने पॉइंट हैं, याद रखिएगा। हाल ही में आरबीआई बैंक ने ऑपरेटरों को किस तिथि तक डिजिटल भुगतान सेवाओं के लिए 24/7 हेल्पलाइन स्थापित करने को कहा है? तो राइट आंसर होगा सितंबर 2021 तक। देखिए, जितनी भी डिजिटल भुगतान सेवाएं हैं, जो आपका गूगल हो, पेटीएम हो, जितने भी सभी तरीके के जो ऑनलाइन आपको क्या कर रहे हैं, डिजिटली भुगतान सेवाएं प्रदान कर रहे हैं, तो उन्हें सितंबर 2021 तक 24/7 आवर्स के लिए क्या करना होगा, एक हेल्पलाइन नंबर विकसित करना होगा, जिससे क्या किया जा सके, कभी भी हेल्पलाइन पर हेल्प ली जा सके। जो कस्टमर हैं उनके फेवर के लिए ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। और कब तक करना है नहीं ये सब सितंबर 2021 तक का दिया गया है। ओके, याद रखिएगा।
हाल ही में बजट 2021-22 में ज्ञान योजना के लिए बजट आवंटन दुगना किया गया। यह योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो राइट आंसर होगा 2015 में, ठीक है। Gyan Yojana global initiative of academic network, ठीक है, फुल फॉर्म याद रखिएगा। इसमें क्या करना है, इसको एक अकेडमीज का और यूनिक जो कोर्स हैं उनका, कंट्रीज का एक क्या कहे, ग्लोबली आप इसको बोल सकते हैं, एक शिक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण स्कीम है ज्ञान, ठीक है। कौन चला रहा है इसे? शिक्षा मंत्रालय ही चला रहा है। कौन है शिक्षा मंत्री? तो रमेश पोखरियाल निशंक हैं। ओके, ये योजना कब प्रारंभ हुई थी? 2015 में प्रारंभ हुई थी। ओके, याद रखना। हाल ही में सीबीआई के अंतरिम निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सीबीआई के अंतरिम निदेशक बन गए हैं प्रवीण सिन्हा। कौन बन गए हैं? प्रवीण सिन्हा, ठीक है। आर एस सुब्रमण्यम ये राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष बनाए गए हैं। अंकन बनर्जी मोजाम्बिक में भारत के राजदूत बने हैं। राजीव रंजन ये तमिलनाडु में क्या बने हैं? भारत के, सॉरी, तमिलनाडु के मुख्य सचिव बने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में दुनिया की सबसे ऊंची स्विंग राइड निम्न में से किस शहर में खुली है? तो राइट आंसर होगा दुबई। दुबई के बॉलीवुड थीम पार्क में लगभग 460 फीट ऊंची ये स्विंग राइड प्रारंभ की गई है, 460 फीट ऊंची, और ये क्या है? दुनिया की सबसे ऊंची स्विंग राइड है। कहाँ पर? दुबई में, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में बेंगलुरु में आयोजित किए गए एरो इंडिया शो 2021 में emerging research and development capabilities of industries for Atmanirbhar Bharat विषय पर अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डीआरडीओ। डीआरडीओ के द्वारा इस विषय पर क्या किया गया, एक अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार आयोजित किया गया जिसमें विभिन्न देशों के जो रिसर्च, जो डिफेंस से जुड़ी कंपनीज थी, ओके, और विभिन्न देशों के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने इसमें भाग लिया है। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने निम्न में से किसके साथ स्ट्रीट फूड वेंडर्स को ऑनलाइन लाने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा जोमेटो के साथ, ठीक है। शहरी मामलों के, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी हैं, और इनके द्वारा ये प्रयास किया गया है कि जो रेहड़ी पर जो आपके लगाते हैं पानी पूरी के ठेले या चाट के ठेले वाले, तो उन्हें क्या करना है, जोमेटो के साथ जोड़ना है। ओके, जैसे रेस्टोरेंट वगैरह जुड़ते हैं, जिससे क्या होगा, जो खाने की स्थितियां हैं, मतलब जो आपका खाना ग्राहक कस्टमर को प्राप्त हो रहा है वो क्या रहेगा, पूरी तरीके से हाइजीन रहेगा, और जो स्ट्रीट वेंडर्स रहते हैं उनको भी क्या मिलेगा, एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा, जिससे उनके खाने की डिमांड भी क्या होगी, सुधरेगी, मतलब स्तर सुधरेगा तो उसकी डिमांड भी क्या होगी, बढ़ेगी। ओके, और इसी के लिए किया गया है ये समझौता, तो याद रखिएगा जोमेटो के साथ। नेक्स्ट है, हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने निम्न में से किस बुक का वर्चुअली लॉन्च किया है? तो राइट आंसर होगा पार्लियामेंट्री मैसेंजर इन राजस्थान। ठीक है, डी डी के भंडारी की जो ये बुक है किसने लिखी है? डी के भंडारी ने इस बुक को लिखा था और इसको लॉन्च किसने किया है? तो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने। ओके, एक और याद रखिएगा पॉइंट यहाँ पर आप, अर्बन प्लानिंग एंड ज्योग्राफी, ये समीर शर्मा की बुक है, इसे भी किसने लॉन्च किया था? तो एम वेंकैया नायडू ने लॉन्च किया था। क्लियर है, दोनों क्वेश्चन याद रखना। हाल ही में निम्न में से किस देश के द्वारा गजनवी मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो राइट आंसर होगा पाकिस्तान। पाकिस्तान की सतह से सतह से मार, सतह से सतह तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल का हाल ही में परीक्षण किया है। किसने? पाकिस्तान ने। तो याद रखना गजनवी मिसाइल किस देश की है? पाकिस्तान की है। हाल ही में निम्न में से दिल्ली सरकार के द्वारा स्वच्छ दिल्ली अभियान का उद्देश्य निम्न में से क्या है? तो इसका उद्देश्य है इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के प्रति प्रोत्साहन। ओके, इसके लिए दिल्ली सरकार क्या कर रही है? सब्सिडी प्रदान कर रही है। प्लस दिल्ली में अलग अलग जगहों पर जैसे पेट्रोल पंप होता है उसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक प्लाजा स्थापित किए जा रहे हैं, जिससे क्या हो सके दिल्ली में प्रदूषण का स्तर कम किया जा सके। अब आपको एक और चीज़ याद रखनी है यहाँ पर कि इलेक्ट्रॉनिक वाहन नीति लागू करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं देश में? तो दिल्ली है, सबसे पहले तेलंगाना लेकर आया था क्या इलेक्ट्रॉनिक वाहन नीति, फिर गुजरात लेकर आया और तीसरा राज्य बना था दिल्ली। तो इन तीनों को ही आप याद रखेंगे। किसने चलाया? दिल्ली सरकार ने। कौन है मुख्यमंत्री? सभी जानते हैं, अरविंद केजरीवाल है। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा जल जीवन मिशन के अंतर्गत भूजल पोर्टल को, भूगर्भ जल पोर्टल को लॉन्च किया गया? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जल जीवन मिशन कब तक है इसका लक्ष्य? सभी को जल, स्वच्छ जल की आपूर्ति 2022 तक। उस मिशन के तहत ही उत्तर प्रदेश सरकार भूगर्भ जल पोर्टल को लॉन्च किया है, जिससे जल की गुणवत्ता बढ़ाई जा सके भूगर्भ में और इसकी क्या हो सके, इसमें वृद्धि भी की जा सके। ठीक है, जिससे लोगों को क्या होगा, स्वच्छ जल प्राप्त होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो seventy eighth golden globe award दिए जाएंगे 2021 में। ओके, ये दिए जाते हैं अमेरिका में। ओके, और किस क्षेत्र में? तो टेलीविजन और फिल्म दोनों ही क्षेत्रों में गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिए जाते हैं। तो ये आप याद रखेंगे। हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने निम्न में से किसके साथ कंपोजिट रॉ मटेरियल के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा मिधानी। ठीक है, मिधानी के साथ मिश्र धातु निगम के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने समझौता किया है। मैंने अभी आपको बताया था हल्के लड़ाकू विमानों के निर्माण के लिए जो कच्चे धातु की आवश्यकता होगी तो वो मिधानी सप्लाई करेगा किसको? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की पहली महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? सोमा मंडल बनी है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किसे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये बन गए हैं लार्सन लेबर मिनिस्ट्री ने इनकी अपॉइंटमेंट की लार्सन एंड टुब्रो के एमडी सीईओ एस एन सुब्रमण्यम, ठीक है, एस एन सुब्रमण्यम, ओके, याद रखिएगा नेशनल सेफ्टी काउंसिलिंग। और इसका उद्देश्य क्या होता है? तो भाई इसका उद्देश्य ये है कि जो श्रमिक होते हैं उनके काम करने की दशाएं क्या हैं श्रमिकों की, ठीक है, उनके स्वास्थ्य संबंधी स्थितियां, उनके काम के घंटे, ये सभी कौन देखती है? लेबर मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद देखती है। और अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं एस एन सुब्रमण्यम, ओके, याद रखिएगा एस एन सुब्रमण्यम। राजीव रंजन तमिलनाडु के क्या बन गए हैं? ये मुख्य सचिव बने। अंकन बनर्जी मोजाम्बिक में भारत के राजदूत बने। शुभदर्शनी त्रिपाठी कजाकिस्तान में भारत के राजदूत बने हैं, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। हाल ही में निम्न में से किसे वियतनाम के पुनः राष्ट्रपति चुना गया है? तो राइट आंसर होगा एनपी ट्रोंग को। वियतनाम के राष्ट्रपति कौन बन गए? एनपी ट्रोंग बन गए। वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई है, ओके, और यहाँ की करेंसी क्या है? वॉन है। क्या है? वॉन, ठीक है, याद रखिए डब्ल्यू ए एन। नेक्स्ट है केपी, यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। केपी शर्मा ओली ये नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। आंग सान सू की ये किस, ये बहुत ज़्यादा चर्चा में है आज टॉपिक, क्योंकि म्यांमार में क्या कर दिया, म्यांमार की मिलिट्री ने इनका तख्ता पलट कर लिया है, ठीक है, तो आंग सान सू की को याद रखिएगा, म्यांमार की स्टेट काउंसलर है। शेख हसीना ये बांग्लादेश की महिला प्रधानमंत्री हैं। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस स्थान पर chief of air staff conclave का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर होगा ये बेंगलुरु में, ठीक है। देखिए बेंगलुरु में क्या चल रहा था, एरो इंडिया शो, उसी के दौरान राजनाथ सिंह के द्वारा विभिन्न देशों के जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ थे उन्हें क्या किया गया, इसमें संबोधित किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा निम्न में से किस योजना की प्रगति और निगरानी के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो राइट आंसर होगा गोवर्धन योजना, ठीक है। पशुओं का जो अवशेष होते हैं, जो बायोमास होता है, उसकी निगरानी के लिए इस वेब पोर्टल को लॉन्च किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा ये। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश को देश का पहला कोरोना मुक्त केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है? तो राइट आंसर होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। कैपिटल क्या है इसकी? तो कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर। कहाँ पर स्थित है, किस द्वीप पर स्थित है? तो लोअर मंड अंडमान पर स्थित है। राजधानी क्या? पोर्ट ब्लेयर। क्वेश्चन आता है कि टेन डिग्री चैनल किस किस के मध्य है? तो किस किस के मध्य? कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में। कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में है, तो ये आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में international day of human fraternity कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है चार फरवरी को। ओके, कब मनाया गया? चार फरवरी को। लोगों के मध्य क्या करना, बंधुत्व को बढ़ावा देना, भाईचारे को बढ़ावा देना, जिससे क्या ना हो, एक दूसरे के प्रति हिंसा ना की जाए। ओके, टॉलरेंस किया जाए एक दूसरे को। तो कब मनाते हैं? चार फरवरी को। एक फरवरी को हमने क्या मनाया? इंडियन कोस्ट गार्ड का पैंतालीसवां स्थापना दिवस। दो फरवरी विश्व आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस, और पाँच चार फरवरी को क्या मनाया गया? विश्व कैंसर जागरूकता दिवस और international day of human fraternity. Okay, तो ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, याद रखिएगा।
हाल ही में द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान क्या रहा? तो भारत का स्थान इसमें गिरा है क्योंकि 2019 में भारत की रैंक थी 51 और 2020 में हम पहुंच गए हैं 53 पर। ओके, तो भारत को क्या है, जो भारत विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी तो है, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी निर्मित हुई 2020 में जिससे इसकी रैंक में परिवर्तन आया है। तो ये आप याद रखेंगे, भारत का स्थान याद रखिए कौन सा है, 53 है। ओके, अदर और देशों को देख लेते हैं हम। तो देखिए इसमें टोटल 167 देश थे, ठीक है। 167 में भारत की रैंक कितनी रही, 53। तो 165 पर कौन था, केंद्रीय अफ्रीकन गणराज्य था। ओके, 166 पे कांगो था और 167 पर उत्तर कोरिया, ठीक है, किम जोंग उन जो यहाँ के प्रमुख हैं। और टॉप पे कौन रहा, भारत की रैंक आपको याद रखना, भारत का स्कोर 6.61 था। नंबर वन पे रहा नॉर्वे, नंबर टू पर रहा आइसलैंड और नंबर थ्री पर रहा स्वीडन। ओके, ये टॉप थ्री कंट्रीज थी इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किसे फिर से बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया है? तो लार्सन एंड टुब्रो के, के सॉरी स्पाइस जेट के क्या हैं ये अध्यक्ष हैं। स्पाइस जेट जो कंपनी है उसके अध्यक्ष हैं कौन, अजय सिंह, और इन्हें बनाया गया है दोबारा बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष। ओके, याद रखना। संजय कपूर ये ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अध्यक्ष बने हैं। नितिन नारंग ये all India soft ball federation के अध्यक्ष बनी बनने वाली पहली महिला है। और ज्ञानेंद्र निगोवाम ये हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। तो सभी फेडरेशन के हैं, याद रखना। हाल ही में अमेजन के नए सीईओ निम्न में से किसे बनाया जाएगा? तो राइट आंसर होगा एंडी जेसी। अभी कौन थे? तो अमेजन के संस्थापक जो हैं जेफ बेजोस, वही थे इसके सीईओ, और वो वर्ष 2021 के अंत में सीईओ का पद छोड़ देंगे और कौन बनेंगे नए सीईओ? एंडी जेसी बनेंगे। तो इन्हें आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा prototype rocket Starship S nine one rock test launch के बाद लैंडिंग के दौरान ब्लास्ट हो गया। इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध है स्पेस एक्स से। स्पेस एक्स किसकी कंपनी है? एलन मस्क की कंपनी है। और ये जो prototype Starship S nine rocket था, इसको इसलिए चेक किया जा रहा था कि फ्यूचर में परफेक्टली तरीके से क्या की जा सके, मानव की लैंडिंग अंतरिक्ष में कराई जा सके, इसलिए ये प्रयास किया जा रहा था, इसलिए टेस्ट किया जा रहा था, जो क्या हो गया, लैंडिंग के बाद ही ब्लास्ट हो गया। तो इसे भी आप याद रखेंगे। याद रखिए कौन है स्पेस एक्स के मालिक, तो ये हैं इसके एलन मस्क। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही the little book of encouragement के लेखक निम्न में से कौन है? तो दलाई लामा के द्वारा लिखी गई है the little book of encouragement. इनमें इनके 130 जो कोट हैं उनको शामिल किया गया है। कोरोना के बाद लोगों के जीवन में जो निराशा आई है उसको निराशा को आशा में परिवर्तित करने के लिए मोटिवेशनल इसमें कोट शामिल की गई है। किसकी? दलाई लामा की। तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, रामचंद्र गुहा की बुक क्या आई थी? द क्रिकेट ऑफ कॉमनवेल्थ, तो ये भी आप याद रखेंगे। जय राम रमेश, इनकी बुक आई थी the light of Asia. Okay, the light of Asia, कौन? बुद्धा। ओके, तो उससे भी आप याद रखेंगे। विनय कुमार सिंह की आई थी ब्लीडिंग इंडिया। क्या आई थी? ब्लीडिंग इंडिया। ओके, तो वो भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में नई स्टार्ट परमाणु संधि चर्चा में है, यह किन देशों के मध्य? तो मुख्य रूप से तो ये है किस किस के मध्य? अमेरिका और रूस के मध्य। स्टार्ट संधि जो है, न्यू स्टार्ट संधि, इसका उद्देश्य भारत और अमेरिका, सॉरी रूस और अमेरिका के मध्य जो परमाणु हथियार हैं उनकी संख्या में क्या करना है, कमी लेकर आना है। ठीक है, जो न्यूक्लियर इनके बेसिस हैं, जो न्यूक्लियर इनके क्या हैं, जो वेपन्स हैं, उनको क्या करना, कंट्रोल करना। और इस स्टार्टअप संधि के तहत दोनों ही देश अपने अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, आर्म्स हैं, उनको क्या कर रहे हैं, कमी लेकर आ रहे हैं। और ये क्वेश्चन आपके आईएएस में पूछा जा चुका है, इसलिए याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से कौन देश की सबसे कम उम्र की पहली महिला पायलट बन गई है? तो राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर की, मात्र 25 वर्ष की हैं ये आयशा अजीज। ओके, और ये बन गई हैं देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट। कहाँ से हैं ये? जम्मू कश्मीर से। क्या नाम है? आयशा अजीज, याद रखिएगा। नेशनल डेयरी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के अध्यक्ष कौन बनी है? Varsha Joshi. Soma Mandal steel authority of India की चेयरपर्सन बनी है। जेनेट येलन ये अमेरिका की पहली महिला वित्त मंत्री बनी है और ये फेडरल रिजर्व बैंक के अध्यक्ष भी रह चुकी हैं इससे पहले। नेक्स्ट है, हाल ही में बैंकॉक में आयोजित बैडमिंटन वर्ल्ड टूर में पुरुष एकल का फाइनल निम्न में से किसने जीता है? तो राइट आंसर होगा एंडर्स एंटोसन ने जीता है। एंडर्स एंटोसन किस देश के हैं? तो भाई ये डेनमार्क के हैं और इन्होंने किसको हराया है? तो अपने ही देश के जो खिलाड़ी हैं विक्टर एलेक्सेशन, ये इन्होंने इनको ही हराया था। ओके, कैरोलिना मरीन ये बैंकॉक में आयोजित बैडमिंटन टूर के पुरुष सॉरी महिला विजेता रही हैं। ओके, कहाँ से हैं ये कैरोलिना मरीन? स्पेन की हैं। कहाँ की हैं? स्पेन की। ओके, केंटो मोमोटा ये कहाँ के बैडमिंटन खिलाड़ी हैं? तो ये जापान के हैं। कहाँ के हैं? जापान के। सभी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में देश का पहला इम्प्यूटी क्लिनिक निम्न में से किस शहर में लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर होगा चंडीगढ़। ठीक है, कहाँ पर लॉन्च किया गया है? ये स्नातकोत्तर चिकित्सा एवं स्नातकोत्तर चिकित्सा एवं शिक्षा अनुसंधान संस्थान चंडीगढ़ में इसे लॉन्च किया गया है। जो लोग किसी दुर्घटनावश अपने शरीर के किसी अंग को गंवा देते हैं तो उनके पुनर्वास के लिए, उनके जो कृत्रिम अंग लगाने के लिए देश में पहली बार इस तरीके के इम्प्यूटी क्लिनिक की स्थापना की गई है। कहाँ पर? चंडीगढ़ में। सूरत, यहाँ पर देश का पहला प्रवासी सेल निर्मित किया गया है, जहाँ पर प्रवासियों से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियों का डाटा तैयार किया जाएगा। ओके, कोलकाता में देश की पहली बोट लाइब्रेरी प्रारंभ की गई है। और भुवनेश्वर, यहाँ पर ये भुवनेश्वर जो शहर है ये एफ एस एस एल में, स्लज सेप्टिक मैनेजमेंट में आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। और यहाँ पर भुवनेश्वर में ही देश का पहला क्या है, फायर सेफ्टी पार्क का भी निर्माण किया गया है। तो ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने वर्ष 2020 को निम्न में से किस वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, यूएन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन ने 2020 को घोषित किया है रिकॉर्ड पर सबसे खराब वर्ष, क्योंकि भाई कोविड नाइन्टीन की वजह से विश्व के पर्यटन को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। ओके, इसलिए इन्होंने रिकॉर्ड पर सबसे खराब वर्ष घोषित किया। कहाँ पर है W U N W T O का हेडक्वार्टर? तो ये आपको मिलेगा स्पेन के मैड्रिड में। कहाँ पर? स्पेन मैड्रिड में, याद रखिएगा। ओके, और रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष ये यूएनओ ने यूएनओ ने घोषित किया है 2021 को। ओके, याद रखिएगा। वेटलैंड एंड वाटर्स किसकी है थीम? तो ये है आपके विश्व आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस 2 फरवरी को जो है 2021 में उसकी थीम है वेटलैंड एंड वाटर्स। और फ्रांस तथा भारत ने वर्ष 2021-22 को क्या घोषित किया है? दोनों देशों ने मिलकर अपने संबंधों को मजबूत करने के लिए पर्यावरण वर्ष घोषित किया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में ए पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में निम्न में से किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते? तो राइट आंसर होगा हमारा प्यारा भारत। ओके, भारत रहा इसमें टॉप पर। कितने जीते हैं? कुल 11 पदक जीते हैं। तो यहाँ हम लिस्ट देख लेते हैं कौन ने और किस श्रेणी में जीता है। सौरभ चौधरी, दिव्यांश सिंह पवार, किनाई चेनाई मेंस ट्रैप, राजेश्वरी कुमारी, अर्जुन बबूता, श्रेयसी सिंह, मनु भाकर, सरबजोत सिंह, दीपक कुमार, पृथ्वीराज टंडोनिया और मनीषा कीर। ओके, तो ये सभी हैं पूरे 11 खिलाड़ी। आपको याद रखना है कि इसमें क्या है, भारत ने कितने जीते हैं गोल्ड मेडल, 4 गोल्ड मेडल जीते हैं। ओके, और 2 जीते हैं यहाँ पर सिल्वर और 5 जीते हैं क्या यहाँ पर ब्रॉन्ज। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, ये देख लीजिए आप यहाँ पर, अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो ये मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, मनीषा कीर। ओके, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए मध्य प्रदेश में खेल मंत्री कौन है वर्तमान में। वर्ष 2020-21 के सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी निम्न में से किसने जीती है? तो राइट आंसर होगा तमिलनाडु ने। तमिलनाडु ने दूसरी बार जीती है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। किससे संबंध है? क्रिकेट से। और अभी किस ट्रॉफी के आयोजन पर बीसीसीआई ने बोल दिया है कि दो, दो वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में इसका आयोजन नहीं होगा, तो रणजी ट्रॉफी। ठीक है, रणजी ट्रॉफी का आयोजन नहीं किया जाएगा। इसके सत्तासी वर्ष के इतिहास में ये पहली बार हो रहा है जब रणजी ट्रॉफी के आयोजन को रद्द कर दिया गया है। ओके, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली आइलैंड निम्न में से किस नदी पर है? तो राइट आंसर होगा ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी पर है। कहाँ है? असम में है। और असम में क्या बना है? ये 2016 में असम का जिला बन चुका है। ठीक है, क्या बन गया है? जिला बन चुका है असम का। ठीक है, माजुली द्वीप। और ये चर्चा में क्यों है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह के द्वारा ये घोषणा की गई है कि माजुली में बनाया जाएगा कम्बेट कम रोड। ठीक है, कम्बेट कम रोड बनाया जाएगा कहाँ पर? माजुली में। तो ये भी आप याद रखेंगे। कहाँ पर है? ब्रह्मपुत्र में है, असम का एक जिला बन चुका है। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है चार फरवरी को। ठीक है, और थीम क्या है? I am and I will. Clear है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में देश का पहला शिवालिक एबेटोरियम का उद्घाटन निम्न में से किस राज्य में किया गया? तो उत्तराखंड के नैनीताल में किया गया है इस एबेटोरियम का उद्घाटन। और एबेटोरियम का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पर विभिन्न जो अद्भुत प्रजातियां होती हैं उनके पौधों को क्या किया जाता है? संग्रहित किया जाता है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, आठ फरवरी 2021 को भारत और निम्न में से किस देश के मध्य एक संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास 2021 आयोजित किया जाएगा? तो भारत और अमेरिका के मध्य ये युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाएगा पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर में। ओके, याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस शब्द को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के द्वारा Hindi word of the year 2020 चुना गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा आत्मनिर्भर भारत को चुना गया है। क्या? Hindi word of the year. Okay, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में देश का पहला आर्द्रभूमि संरक्षण केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया? तो चेन्नई में स्थापित किया गया है। केंद्रीय राज्य मंत्री बाबुल सुप्रियो के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। और देश का पहला आर्द्रभूमि संरक्षण केंद्र कहाँ बनाया गया? चेन्नई में बनाया गया है। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। और चर्चा में ये इसलिए रहा कि इनके पंद्रहवें वित्त आयोग ने यह सुझाव दिया है कि राज्यों को केंद्र सरकार द्वारा बयालीस प्रतिशत क्या दिया जाए, डिविडेंड टैक्स दिया जाए। ठीक है, डिवाइस टैक्स दिया जाए। तो ये किसने बोला है? पंद्रहवें वित्त आयोग ने। कौन अध्यक्ष? एन के सिंह है। पंद्रहवें वित्त आयोग। तो वित्त आयोग का भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णन है? 280 में। कौन गठित करता है वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी थे और चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष why we Reddy थे। हाल ही में वर्ष 2021-22 के वार्षिक वित्तीय विवरण में, वार्षिक वित्तीय विवरण का मतलब जो संविधान में दी गई है बजट के लिए टर्मोलॉजी एग्जैक्ट क्या बोला गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण किस आर्टिकल में दिया गया है? संविधान के 112 में दिया गया है बजट। ओके, बजट नाम क्या है? फ्रांसीसी, और ये मीडिया के द्वारा उपयोग किया जाता है, लेकिन हमारे संविधान में इसके लिए शब्द क्या है? वार्षिक वित्तीय विवरण। ठीक है, एक नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाए जाने का प्रावधान किया गया है। इसका बजट कितना है? तो ये नेशनल रिसर्च फाउंडेशन का बजट बनाया गया है पचास करोड़ रुपए। ओके, ये देख लीजिए आप यहाँ पर 50 करोड़ रुपए पाँच साल के लिए दिए गए हैं इस इनोवेशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बनाने के लिए। और याद रखिएगा ये भारत भारत स्वतंत्रता के बाद और भारत का पहला क्या रहा है, पेपरलेस बजट रहा है 2021 का। क्लियर है। हाल ही में निम्न में से किस क्षेत्र को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा कपड़ा उद्योग को। कपड़ा उद्योग को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए इस प्रकार के 22 पार्क बनाए जाएंगे। ओके, और जो हमारी केंद्रीय कपड़ा मंत्री हैं वो कौन है? स्मृति ईरानी हैं। याद रखिएगा mega investment textile park. Budget 2021 में घोषित किया गया कि भारत का पहला मानव रहित अंतरिक्ष मिशन गगनयान मिशन को किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? तो दिसंबर 2021 के अंत में इसे लॉन्च किया जाएगा। ओके, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। हाल ही में निम्न में से किसे नासा के कार्यवाहक के रूप में नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया है भव्या लाल को। ठीक है, भव्या लाल भारतीय अमेरिकी मूल की हैं और इन्हें अपॉइंट किया गया है एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ किसका? नासा का। ओके, राज अय्यर, ये इनको अंतरिक्ष मिशन स्पेस थ्री क्रू का मेंबर नियुक्त किया गया राज्य अय्यर को। ठीक है, प्रियंका राधाकृष्णन ये न्यूजीलैंड में भारतीय मूल की पहली महिला क्या बनी है? मंत्री बनी है। डॉक्टर गौरव शर्मा ये न्यूजीलैंड के ही सांसद हैं और इन्होंने माओरी, न्यूजीलैंड की जो मुख्य भाषा है माओरी और संस्कृत दोनों में शपथ ली है, इसलिए ये चर्चा में थे। ओके, हाल ही में भगवान मुरुगन या कार्तिकेय से संबंधित एक महत्वपूर्ण त्यौहार थिपुसुम निम्न में से किस राज्य में मनाया गया? तो राइट आंसर होगा तमिलनाडु में मनाया गया ये थिपुसुम त्यौहार, याद रखना। हाल ही में तमिलनाडु के नए मुख्य सचिव कौन बन गए? तो राजीव रंजन बन गए तमिलनाडु के मुख्य सचिव। ठीक है, सुनीत शर्मा ये Railway बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। सुबोध कुमार जायसवाल ये आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल बने हैं और सोमा मंडल ये स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की चेयरपर्सन बनी है। हाल ही में विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया दो फरवरी को। ओके, थीम क्या रही? वेटलैंड एंड वाटर्स रही है। हाल ही में देश का पहला इग्लू कैफे निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में प्रारंभ हुआ? तो राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर। इग्लू क्या होता है? ये जो बर्फ के छोटे घर होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है? इग्लू कहा जाता है और पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। वर्ष 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार निम्न में से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा मुज्तबा हुसैन। ठीक है, किसे सम्मानित किया गया? मुज्तबा हुसैन को। और बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार बिहार सरकार के कल्चर विभाग के द्वारा ये दिया जाता है, तो आप याद रखेंगे मुज्तबा हुसैन बांसुरी वादक हैं ये। ओके, और अमित केसरवानी इन्हें वर्ष 2020 में APJ Abdul Kalam scientist of the year 2020 का पुरस्कार दिया गया था। रोहिणी गोडबोले इन्हें भारत और फ्रांस के मध्य संबंधों को मजबूत करने के लिए सम्मानित किया गया था। रवि गायकवाड़ इन्हें विश्व मानवतावादी नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया।
हाल ही में मोजाम्बिक में भारत के नए राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा अंकन बनर्जी। ओके, मनीष चौहान ये पुर्तगाल में भारत के राजदूत बने हैं। वीरेंद्र कुम वीरेंद्र सिंह पॉल ये सोमालिया में भारत के राजदूत बने हैं। शुभदर्शनी त्रिपाठी ये कजाकिस्तान में भारत के राजदूत बने हैं। विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस 2021 कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा कब ये मनाया गया? 30 जनवरी को। ओके, विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस जो शहीद दिवस हम मनाते हैं गांधी जी का, उसी दिन मनाया जाता है। इसे किसके रूप में? विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस के रूप में। थीम क्या रही? Beat leprosy and stigma and advocate for mental well being. Okay, याद रखना। हाल ही में उत्तर भारत का पहला डॉग पार्क निम्न में से किस शहर में स्थापित किया गया? तो राइट आंसर होगा चंडीगढ़। ओके, दक्षिण भारत का पहला बन चुका था हैदराबाद में। ओके, याद रखना। हाल ही में एसबीआई कार्ड के नए एमडी सीईओ निम्न में से किन्हें नियुक्त किया गया है? देखो भाई, तो ये दोनों ही बने हैं क्या सीईओ, ठीक है। वैसे तो एमडी सीईओ निम्न में से किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये हैं यहाँ पर हमारे कौन, राम मोहन राव हमारा, ठीक है, इनको नियुक्त किया गया है एसबीआई कार्ड के एमडी सीईओ। ये क्या है, जो दो नाम है, स्वामीनाथन जानकी रमन और अश्विनी कुमार, ये डिप्टी जो होते हैं आपके, ठीक है, डिप्टी गवर्नर। एसबीआई के चार गवर्नर है, तो उसमें से ये दो हैं क्या एसबीआई के डिप्टी गवर्नर। इनकी भी नियुक्ति अभी हुई है, इसलिए मैंने यहाँ पर इनको इंक्लूड कर लिया ताकि आपको ये याद रहे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में जारी global go to think tank index 2020 report में भारत की रैंक क्या रही? तो राइट आंसर होगा 85। क्या रही? 85। विश्व के ग्लोबल थिंक टैंक का मतलब ये होता है कि भारत के जो नए थिंकर हैं या बुद्धिजीवी लोग हैं जो क्या कर रहे हैं, इनोवेशन को बढ़ावा देते हैं, सरकार की जो योजनाएं बनती हैं उनमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इन थिंक टैंकों में भारत का विश्व में कौन सा स्थान रहा है? पिचासीवां स्थान रहा है ओवरऑल। ओके, याद रखना। हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा स्वच्छ जल आपूर्ति के लिए मिशन भागीरथ प्रारंभ किया गया है? तो ये प्रारंभ किया है ओडिशा सरकार के द्वारा, सॉरी तेलंगाना सरकार के द्वारा। Telangana now has its own brand of drinking water call its mission Bhagirath. Okay, मतलब जो तेलंगाना सरकार है ये जनता को ये मैसेज देना चाहती है कि जो पानी आप लोगों के घरों में जा रहा है वही सरकार भी उपयोग कर रही है, मतलब पानी क्या है, स्वच्छ है। ओके, याद रखना तेलंगाना। हाल ही में निम्न में से किस देश ने सतलुज जल विद्युत निगम को अपने देश की लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना के निर्माण के लिए कहा है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा क्या, नेपाल। नेपाल की है ये लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना और इसका निर्माण कौन करेगी? सतलुज जल विद्युत निगम के द्वारा किया जाएगा नेपाल में। ओके, तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है लोअर अरुण। ओके, याद रखिएगा।
हाल ही में भारतीय तटरक्षा बल ने 1 फरवरी 2021 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो 45वां स्थापना दिवस मनाया है। ठीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। क्लियर है? आप मुझे बताएंगे कि इसके जो इंडियन कोस्ट गार्ड हैं इनके डायरेक्टर कौन हैं? हाल ही में निम्न में से कौन सी भारतीय कंपनी सैन्य विमान विकसित करने और निर्माण करने के लिए देश की पहली प्राइवेट इकाई होगी? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा Tata group. Okay, Tata group ने जर्मनी से लाइसेंस प्राप्त कर लिया है, किसके लिए? विमान निर्माण के लिए। और अब ये देश की पहली प्राइवेट इकाई होगी जो क्या करेगी? विमान विकसित करेगी। कौन? टाटा ग्रुप। ये भी आप याद रखेंगे। आइडिया फौज ये ड्रोन का निर्माण करती है, जिसके लिए भारतीय सेना और आइडिया फौज के मध्य क्या हुआ? समझौता हुआ। ये एक स्टार्टअप कंपनी है मुंबई की। ओके, याद रखना। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में आईसीसी टेस्ट रैंकिंग 2021 में किसे बेस्ट टेस्ट बल्लेबाज का खिताब मिला है? तो राइट आंसर होगा केन विलियमसन को। किसको मिला है? केन विलियमसन को मिला है। ओके, याद रखिए किसके बारे, किसके लिए मिला है? टेस्ट बल्लेबाज के लिए, बैटिंग के लिए मिला है। ओके, याद रखेंगे ये। और विराट कोहली की इसमें कौन सा स्थान रहा है? तो विराट कोहली इसमें रहे हैं चौथे स्थान पर। नेक्स्ट है, अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। आप हमें सभी Social Media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जारी केंद्रीय बजट 2021-22 में प्रस्तावित स्पॉट गोल्ड एक्सचेंज नियामक के लिए निम्न में से किसे चुना गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा किसे? सेबी को चुना गया है। अब सेबी रेगुलेट करेगा स्पॉट गोल्ड एक्सचेंज नियामक को। ओके, याद रखिएगा, security and exchange board of India. Okay, कौन करेगा? सेबी। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में मो जंगल और know your forest land mobile application किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए हैं? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ओडिशा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा इन्हें लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? स्टेट डिपार्टमेंट है जो फॉरेस्ट, उसके द्वारा। ओके, याद रखिएगा। हाल ही में निम्न में से किस देश की सेना के द्वारा सत्ताधारी सरकार का तख्तापलट कर दिया गया है? तो जो म्यांमार की सेना है, क्या नाम है उसका? तंडोबा है ना, वहाँ की लोकल लैंग्वेज में उन्हें तंडोबा कहा जाता है। और उन्होंने जो इलेक्शन हुए हैं 2021 के, उसमें आंग सान सूकी की जो पार्टी जीत गई थी, तो उस जीत को इन्होंने गलत बताया और इन्होंने क्या कर दिया, उस चुनाव को न-, परिणाम मानने से इनकार कर दिया और यहाँ की जो सरकार जीती थी उन्हें बंधक बना लिया है। इस तरीके से म्यांमार में क्या हो गया है, सैन्य तख्तापलट कर दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। म्यांमार कैपिटल क्या है? नेपैते। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में इजिप्ट में भारत के नए राजदूत निम्न में से किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इजिप्ट में भारत के नए राजदूत बन गए हैं अजीत विनायक गुप्ते, ठीक है। इजिप्ट मतलब मिस्र, कैपिटल क्या है? काहिरा है मिस्र की, ठीक है। और शुभदर्शनी त्रिपाठी ये कहाँ बने हैं? तो कजाकिस्तान में बने। मनीष चौहान पुर्तगाल में भारत के राजदूत बने। जयंत खोबरगड़े ये आसियान सचिवालय में भारत के राजदूत बने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में वर्ष 2021-22 के बजट के अनुसार किस क्षेत्र के लिए एफडीआई सीमा को बढ़ाकर 49 से 74 परसेंट कर दिया गया? तो राइट आंसर होगा बीमा क्षेत्र। इंश्योरेंस सेक्टर में अब क्या हो गया है, पहले 2015 में इसकी लिमिटेशन कितनी थी, ये थी 26 परसेंट, फिर दो हज़ार, 2015 के बाद इसे बढ़ाकर कर दिया गया 49 परसेंट और अब 2021 में इसकी सीमा कितनी कर दी है, चौहत्तर परसेंट कर दी गई है। तो याद रखिएगा। हाल ही में कपड़ा मंत्रालय के नए सचिव निम्न में से कौन बन गए हैं? तो यूपी सिंह बन गए हैं कपड़ा मंत्रालय के नए सचिव। कौन है केंद्रीय कपड़ा मंत्री? तो स्मृति ईरानी और महिला एवं बाल विकास मंत्री भी स्मृति ईरानी ही हैं। कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ये हमारे क्या हैं? ये मुख्य आर्थिक सलाहकार है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। इन्हीं की अध्यक्षता में लॉन्च किया गया है आर्थिक सर्वेक्षण दो हजार बीस इक्कीस। ओके, सृष्टि गोस्वामी ये उत्तराखंड की एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनी थी राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में अमेरिका की पहली महिला वित्त मंत्री निम्न में से किसे बनाएगा? तो जेनेट येलन बनी है अमेरिका की पहली महिला वित्त मंत्री और इससे पहले ये फेडरल रिजर्व बैंक जो है कहाँ का, अमेरिका का, उसकी अध्यक्ष रह चुकी थी। ओके, लॉयड ऑस्टिन ये अमेरिका के क्या बन गए हैं, विदेश मंत्री हैं। विदेश मंत्री अमेरिका के लॉयड ऑस्टिन है और अश्वेत, अश्वेत विदेश मंत्री बनने वाले पहले व्यक्ति हैं। कमला हैरिस ये क्या है, अमेर भारतीय मूल की अमेरिकी है कमला हैरिस और ये बनी है अमेरिका की 49 क्रम की पहली महिला उपराष्ट्रपति। ओके, जो बाइडन ये अमेरिका के बन गए हैं 46 क्रम के क्या राष्ट्रपति। हाल ही में launch Soumitra Chatterjee a life of cinema theatre poetry and painting नामक बुक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर सी, पार्थ सेन गुप्ता और पार्थ मुखर्जी। अर्जुन सेन गुप्ता और पार्थ मुखर्जी के द्वारा लिखी गई है सौमित्र चटर्जी पर ये बुक। और ये कहाँ, किस फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं? तो ये बंगाल और हिंदी दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे। ओके, याद रखिएगा इन्हें। नेक्स्ट है क्वेश्चन, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा निम्न में से कौन सी मेट्रो ने रेल कोच सैनिटाइजर सैनिटाइज करने के लिए यूवी किरणों का उपयोग पहली बार किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर लखनऊ मेट्रो। लखनऊ मेट्रो ने ये जो टेक्निक है ये न्यूयॉर्क से ग्रहण की है, ठीक है, न्यूयॉर्क से प्रेरित है। ये छोटे लैंप हैं जिससे क्या निकलती हैं, यूवी किरणें निकलती हैं और ये पूरे कोच को क्या कर देती हैं, डिसइंफेक्टेड कर देती हैं। ओके, याद रखना।
हाल ही में लंबे विवाद के बाद निम्न में से किस देश को बासमती चावल के लिए जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो राइट आंसर होगा पाकिस्तान। ओके, बासमती चावल में एक क्षेत्र किसका था? भारत का था, लेकिन अब इसको भी क्या मिल गया? पाकिस्तान को जीआई टैग मिल गया है। नेक्स्ट देखते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है? तो ये अनुमान व्यक्त किया गया है 11 परसेंट। क्या है? 11 परसेंट। हाल ही में life unknown a passage through India book के लेखक निम्न में से कौन है? तो राइट राइट आंसर होगा कार्तिक लद्दा है इस बुक के लेखक। ठीक है, life unknown a passage through India. Vishwaroop Roy Chowdhury की बुक का नाम क्या है? One question that can save your life. Okay, Aakar Patel की बुक का नाम क्या है? तो इनकी बुक का नाम था अयोध्या। ओके, आकर पटेल, वो भी आप याद रखेंगे। समीर शर्मा की बुक का नाम क्या है? The planning urban, the planning of urban and geography. Okay, जिसे किसने लॉन्च किया था? वेंकैया नायडू ने। तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में निम्न में से किसे एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा जय शाह। ओके, जय शाह ये बन गए हैं एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा श्रीलंका के कोलंबो में। ओके, और ये क्या है? बीसीसीआई के सचिव भी हैं। ओके, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? थर्टी नाइन क्रम के सौरभ गांगुली, और उनकी तबीयत खराब होने की वजह से ही ये क्या बन गए? अध्यक्ष बन गए। ये अमित शाह के बेटे हैं, याद रखिएगा। जयंत खोबरगड़े ये आसियान सचिवालय में भारत के राजदूत बने हैं। वीरेंद्र कुमार पॉल ये सोमालिया में भारत के राजदूत बने हैं। ग्रेग बार्कले ये न्यूजीलैंड के हैं और आईसीसी के अध्यक्ष बने हैं। ठीक है, हाल ही में निम्न में से किस कंपनी के द्वारा देश की पहली ई स्पोर्ट्स आभासी एकेडमी बनाई जाएगी? ओके, तो इस ई स्पोर्ट्स आभासी एकेडमी को कौन बनाएगा? आसूस बनाएगा। इसके लैपटॉप वगैरह आपने देखे होंगे आते हैं, और ये बनाएगा देश की पहली क्या? ई स्पोर्ट्स आभासी अकेडमी, याद रखना। हाल ही में इकतीस जनवरी 2021 को पल्स पोलियो कार्यक्रम 2021 के पहले चरण को निम्न में से किसने लॉन्च किया? तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, भारत पोलियो मुक्त हो चुका है, याद रखिएगा। और पोलियो मुक्त कब हुआ था भारत? तो ये आप डेट मुझे बताएंगे कि किस में हुआ था। ओके, मैं आपको ऑप्शन दे देती हूँ, 2016, 2017, 2015। ओके, बताइएगा कि भारत पोलियो मुक्त कब हो गया था। तो किसने किया है लॉन्च का प्रारंभ? तो ये लॉन्च प्रारंभ किया गया है रामनाथ कोविंद के द्वारा। हाल ही में launch book by many a happy accident निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है किसके द्वारा? हामिद अंसारी, जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति और जाकिर हुसैन के बाद ये देश के दूसरे व्यक्ति हैं जो दो बार उपराष्ट्रपति बने हैं। ओके, किसकी है? हामिद अंसारी। जयराम रमेश, इनकी बुक आई थी light of Asia Buddha. Vinay Kumar Singh की बुक आई थी bleeding India. Doctor Krishna Kumar Saxena की बुक आई थी अ बुके ऑफ फ्लावर, जिसे राजनाथ सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया था।
हाल ही में आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का उद्घाटन निम्न में से किसके द्वारा किया गया? तो केंद्रीय कपड़ा मंत्री और महिला बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी के द्वारा ये आठवें अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का उद्घाटन किया गया है, याद रखिएगा, दिल्ली में। हाल ही में 1 फरवरी 2021 से आयोजित होने वाले आदि महोत्सव का उद्घाटन निम्न में से किसके द्वारा किया गया? तो वेंकैया नायडू जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं उनके द्वारा किया गया दिल्ली में आदि महोत्सव का उद्घाटन। कहाँ पर? दिल्ली में 1 फरवरी 2021 से। नेक्स्ट है, ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा वीकली करंट अफेयर्स का फर्स्ट वीडियो। आई होप आपको पसंद आएगा। और मैं आपको एक और चीज़ बता देना चाहती हूँ कि इसमें हम स्पीड से चलते हैं, क्योंकि डेली हम डिटेल से वीडियो देखते हैं तो वो वीडियो ही हमारा 25 से 26 मिनट का होता है, तो वो आप ज़रूर देखें, जिससे आपको जो मैं ये स्पीड में चलती हूँ तो ये रिविज़न वाला ही होता है, हमारा टोटल रिविज़न हो जाए। Okay, thanks for watching and take care.